27 जनवरी को सुबह तकरीबन 10 बजे थे Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने एक ट्वीट किया, जिसके बाद राजनीतिक हलचल बढ़ गई। इस ट्वीट में यह था कि आरोप लगाया गया था बीजेपी Delhi में फिर से ऑपरेशन लोटस 2.0 चलाने की कोशिश कर रही है। आम आदमी पार्टी के सात विधायकों को 25-25 करोड़ रुपए के ऑफर दिए गए और योजना 21 विधायकों को तोड़ने की थी, सरकार को गिराने थी, ऐसा दावा किया गया। उसके बाद हुआ ये कि Delhi बीजेपी ने 30 जनवरी को Delhi Police को एक शिकायत दी। शिकायत के बाद Delhi Police ने Arvind Kejriwal और मंत्री Atishi को समन भेजा और इस समन के लिए तारीख सुनिश्चित की 5 फरवरी को जवाब देने की। आज 5 फरवरी है, इस पर आम आदमी पार्टी क्या कहती है बताने के लिए मेरे साथ में आम आदमी पार्टी की मुख्य राष्ट्रीय प्रवक्ता Priyanka Kakkar है। कक्कड़ जी, क्या जवाब?
देखिए, आने वाले कुछ दिनों में हम इस सफ़ेद चिट्ठी का, जिसमें कोई लीगल प्रोविज़न नहीं था किसके तहत हमसे जवाब मांगा गया है, इस सफ़ेद चिट्ठी का आने वाले कुछ दिनों में हम जवाब दे देंगे। पर कल 4 फरवरी को दोपहर तीन बजे हमारी मंत्री Atishi जी ने एक बहुत डिटेल्ड प्रेस वार्ता की, जिसमें उन्होंने बताया कि ये वही लोग थे जिन्होंने तेलंगाना में सरकार गिराने की कोशिश की थी, जिन्होंने गोवा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और कर्नाटक में सरकार गिरा दी थी। ये वही लोग थे जिन्होंने हमें संपर्क किया।
अगर आपके पास वो जानकारी है, आप मीडिया में आ सकते हो, आधे घंटे में सारी डिटेल दे सकते हो, तो यही बातें क्राइम ब्रांच को बताने में क्या दिक्कत है?
2014 में हमने मीडिया को बताया था कि शेर सिंह डागर ने कोशिश की हमारे विधायक तोड़ने की, हमने इसका स्टिंग करके यूट्यूब पे भी डाला, हमने शिकायत भी की, तो उसकी कहाँ तक जांच पहुंची?
हम्म हम्म
हम जवाब दे देंगे और भाजपा को समझना होगा कि जनता बहुत समझदार है।
हम्म
उनको, जनता को पता है कि महाराष्ट्र की सरकारें कैसे कैसे गिरी, गोवा में सरकारें कैसे गिरी, कर्नाटक में सरकारें कैसे गिरी, कर्नाटक में सरकारें कैसे गिरी, पता है, लोगों को पता है।
हम्म
तो भाजपा को समझनी होगी ये बात।
ये जो दावा है, ये जो पुरानी बातें आप कह रहे हैं, जो दावे थे, उनकी आशंकाओं पर आधारित है या पुख्ता तौर पर किसी ने सीधे तौर पर संपर्क किया?
नहीं, आशंकाओं पे आधारित नहीं है, पुख्ता तौर पे किसी ने संपर्क किया, जैसे पुख्ता तौर पे महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश में संपर्क करके सरकारें गिराई गई थी, उसी तरह पुख्ता तौर पे हमें भी संपर्क किया जा रहा है, लगातार किया जा रहा है।
हम्म हम्म फिर आ, कब तक कोई टाइम फ्रेम है जवाब देने का? आज नहीं दे रहे, मतलब ये तय है, आज नहीं दे रहे हैं,
आने वाले कुछ दिनों में जवाब दे देंगे, आने वाले कुछ दिनों में जवाब दे देंगे।
ठीक है। अच्छा, इससे पहले आपके दावे ये होते थे कि तमाम विधायकों को संपर्क किया, मनीष सिसोदिया के लिए दावा किया, अब तो Arvind Kejriwal कह रहे हैं उनको भी आ, किसी ने ऑफर दिया कि आप बीजेपी में आ जाइए। किसने और कब ऑफर दिया?
देखिए, लगातार इनकी कोशिश है कि किसी भी तरह चुनी हुई सरकार को गिराया जाए।
हम्म
ये कोशिश Delhi में तो 2014 से ही लगातार चल रही है, क्योंकि Delhi में भाजपा जीत नहीं पाती।
हम्म हम्म
Delhi में ये कुछ भी कर लें, ये सत्ता में नहीं आ पाएंगे, लगातार हारेंगे, जीत चुनाव में जीत नहीं सकते, इसलिए अलग-अलग हथकंडे अपनाते हैं।
हम्म हम्म
पर भगवान और Delhi की जनता Arvind Kejriwal जी के साथ है और कुछ भी कर लें, भाजपा Delhi में कभी नहीं आ पाएगी।
बस सीएम को किसने अप्रोच किया, ये सब जानना चाहते हैं।
देखिए मत आ, मैं आपको बता तो रही हूँ, जब हमने पहले नाम रिवील भी किए थे तो कोई
हम्म तब विधायकों तक दायरा सीमित था, अब तो मतलब जो सर्वे सर्वा है पार्टी के उनको कह रहे हैं अप्रोच किया गया।
कब से ही कोशिश कर रहे हैं, उनको ये आम आदमी पार्टी का तोड़ नहीं पता, उनको समझ नहीं आ रही कि Arvind Kejriwal जी को कैसे झुकाया जाए।
हम्म
तो अब उनके पास आम दाम दंड भेद एक यही हथियार बचा है, तो वो लगातार कोशिश कर रहे हैं।
हम्म
बाकी हम डिटेल में अपना जवाब देंगे।
अच्छा प्रियंका जी, ईडी के जो पांचों समन थे वो आपने कहा गैरकानूनी है, एक तो उस पर भी सात तारीख को सुनवाई होनी है। अब आप जो क्राइम ब्रांच का समन है इसको सफ़ेद चिट्ठी बता रहे हैं, तय कर लिया है कि इसको भी लीगलिटी आप नहीं मान्यता देंगे?
आपने अगर वो समन, समन नहीं कहना चाहिए उसको, अगर आपने वो चिट्ठी देखी तो उस चिट्ठी में कोई प्रावधान भी नहीं है कानून का।
हम्म हाँ।
उस चिट्ठी में ये भी नहीं है कि किस किस एफआईआर के तहत ये जानकारी मांगी जा रही है।
हम्म
ये कुछ लीगल रिक्वायरमेंट्स होती हैं, कल को आपको कोई भी चिट्ठी लिख देगा तो क्या आप उस चिट्ठी का जवाब देते फिरेंगे?
हम्म
तो अगर कानूनी है तो कानूनी प्रावधान मेंशन कर देते, तो हम दे देंगे इसका जवाब।
हम्म
फिर भी
फिर भी दे देंगे, लेकिन आज तक का जो समय दिया था पाँच फरवरी तक का, तो कुछ इंटीमेट किया क्राइम ब्रांच को कि आ, कुछ क्वेरीज रखी हों या फिर आगे समय मांग लिया हो?
हम इसका जवाब आने वाले कुछ दिनों में दे देंगे।
चलिए आखिरी सवाल, संजय सिंह को कोर्ट से परमिशन मिली कि जाके शपथ ले लें, अलाउ नहीं हुए, इसको आप कैसे देखते हैं?
ये बहुत दुखद है, unfortunate and sad event in the history of democracy होगा कि आज एक इलेक्टेड मेंबर को शपथ लेने से रोका गया है।
बात करने की शुक्रिया। तो आम आदमी पार्टी का कहना है कि ये समन नहीं, एक सफ़ेद चिट्ठी है, फिर भी इसका जवाब तो देंगे, लेकिन आज नहीं, आगे देंगे। अपने वीडियो से चेतन शर्मा के साथ जितेंद्र भाटी, TV9 Bharatvarsh.